आज मैं आपको एकदम इजी तरीके से आईस क्रीम बनाना सीखाती हूँ बनाने की जो फटा फट बनता है पहले मैं आपको बता देती हूँ इसमें क्या क्या चीज इस्तमाल होने वाली है दो बनाना यह क्रीम है क्रीम यह दूद दोनों में से कोई भी एक ले सकते और यह एक कंडेस मिल्क है जो मैंने लिया है चलो अब यह हम स्टार्ट करते इसको केले को बारिक बारिक काट लेटा हूँ देखे मैंने इसको एक दमबारी काट दियू दोनों केले को अब इसको हमको फ्रीजर में एक घंटा रखना है जब तक कि यह बारख बन जाए तब तक इसको फ्रीज में रखना है फिर बात में मैं आपको बताती हूँ इसका क्या करना है तो अभी मिल्ते हैं हम एक घंटे के बाद देखी इसको एक घंटा हो चुका है फ्रिज में रखे फ्रीजर में रखे हूए और यह अच्छी तरह से कडक हो चुका है और उमेरा क्रीम भी अच्छे थंडा हो चुका है और मैंने डेक्वरेशन के लिए थोड़ासा बादाम और किश्मिश्य ली हूँ। यह अप्षनल है, अगर आपको दालना है तो दालिए, या तो पिक्त कोई भी चीज आपके पास हो तो वह भी डलते हैं, डेकरेशन कर सकते हैं। यह अभी मैज्यार में बनाना दाल रही हूँ, यह इसारे एक साथ में दालने हैं। और यह पूरा क्रीम डालना है, आप क्रीम के जड़ा पर दूस भी इस्तमाम कर सकते हो, मैंने क्रीम इस्तमाम करी और दो चमच, कंदेस्निंट यह अड़ में अगर आप शक दांते हो, अगर आपके पास लेखते ही तो चकर भी डाल सकते हो अभी हम इसको पीसके बताते हैं, अभी मैं इसको पीस रही हूँ और इसको स्लो स्लो पीस ना है एक्दम फास इक सात में नहीं प develops न नहीं तो खना रहाब हुजएगी देखिए, अभी मैं इसको पेस्ट ली हूँ, अभी इसको मैं अपने बर्तन में निका देए हूँ ये कुछ इस तरह से रहेगा, ये ठीक कुस में रहेगा, इसको मैं बर्तन में पूरी तरह से निका रहे हूँ कुछ बनाना उसमें थोड़े थोड़े अख़्े भी है, चलेगा, मुह में आना चाहिए, बनाना ऐसक्रेब मालम कैसा पड़ेगी वो ये मेरा हो चुका है, और इसको मैं और आदा घंटा फ्रेज में रखूँगी तो अभी मेरा ये आदा फंटा हो गया है, मैंने अभी इसको फ्रेजर में से निकाल दी हूँ, अब इसको मैं सर्फ कर रहे हूँ और ये मैंने बनाई हूँ तो घर के क्रीम से बनाई हूँ, जो हम लोग रेगुलर दूद मंगाते हैं उसमें से जो क्रीम निकलता है उसका बनाई हूँ, और जो बाहर रेगुलर मार्केट में मिलता है तो वो क्रीम से भी बना सकते हो, मगर ये मैंने घर की क्रीम से बनाई यह देखे मैंने इसको बनाई हूँ तो देखे कितना स्मूत निकर रहा है यह मैंने ज्यादा दिर नहीं रख लिए हूँ सिर्फ आदा गंटा रख लिए हूँ क्योंकि मेरे बच्चों को कुछ ज्यादा खाई है खाने की और लोग थोड़ा सा स्मूत खाते इसके लिए मैंने ज्यादा देर इसको रखी नहीं हूँ और आप लोग अगर एकदम ठीक खाते हो तो आप ज्यादा देर मतलब एक घंडा रख सकते हो मैं ज्यादा देर इसको रखी नहीं हूँ क्योंकि मुझे बच्चों को जरा जल्दी खाना था इसलिए और हम इसको ये किश्मिश आपको जो चाहिए आप डाल सकते हैं टूटी फूटी भी डाल सकते हो किश्मिश भी डाल सकते हो जो भी घर में वो डाल सकते हैं लॉकड़न का टाइम है तो घर में जो भी सामान रहता उसे आप बनाईए, घरवालों को भी खिलाईए, खुद भी खाईए, और कैसा बना है हमको ये बताईए.